Pots, pots यानी प्लूरल ऑफ पोट, तो इसका अर्थ होता है मटकी, मटका, बर्तन, पात्र, प्याला, कटोरा, धातु या मिट्टी का बर्तन, गमला, आबखोरा, अमित धनराशि, अतुल संपत्ति। इस third person present of pot यानी कि बर्तन में रखना, गमलों में पेड़ लगाना, गमले में लगाना, रखना, भेदना, गोली मारना, बर्तन में मुरब्बा या अचार डालना। इसको इन सेंटेंसेस में थोड़ा और अच्छे से क्लियर कर लेते हैं। जैसे she refurbished all the pots and pans, she refurbished all the pots and pans यानी कि उसने सभी बर्तन और पैन का नवीनीकरण किया। The flowers were growing in pots, the flowers were growing in pots यानी कि गमलों में फूल उग गए थे। उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आई होगी। चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। अपनी इंग्लिश को और ज़्यादा बेहतर बनाने के लिए चैनल के होम पेज पर हज़ारों वीडियो हैं जिन्हें जाकर आप देख सकते हैं।